आज के समय में computer की कितनी जरूरत होती है ये बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि office हो या घर हर जगर computer की जरूरत पढ़ती है तो ऐसे में कौन सा हमें computer course करना चाहिए जिससे हमें computer का knowledge भी हो साथ रिसाथ computer के field में हमें expert बनाए तो friends आप 10th pass कर लिये हैं या 12th pass कर लिये हैं या फिर आप graduation कर रहे हैं तो आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ADCA computer course के बारे में आप किसे भी field में computer से संबंधित work बड़े ही असानी से कर सकते हैं friends इस वीडियो में आपको हम ADCA computer से संबंधित पूरी जानकारी देने वाले हैं ADCA computer course करने के बाद आप computer के field में अपना career बड़े ही आसानी से बना सकते हैं साथ हम जानेंगे ADCA computer course के बारे में पूरी जानकारी ADCA computer course क्या है ADCA Computer Course करने के बाद हमें क्या-क्या फायदे होने वाले हैं ADCA Computer Course करने के बाद हम किन-किन छित्रों में नोकरी कर सकते हैं ADCA से संबंधित पुरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को लाज सक जरूर देखें Friends, वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी request है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें क्योंकि Career and Course से जुड़ी जानकारी हम आपको अपने चैनल के माध्यम से देते रहते हैं Friends, मैं भी एक computer संचालक हूँ और मैं भी अपने student को अधिकतर ADCA course करने की ही सला देता हूँ इसलिए आप के लिए मेरा यही राय रहेगा कि जब भी आप computer course करने की सोचें तो आप ADCA course ही करें क्योंकि हर जगा यह course मानने है और सबसे ज़्यादा फाइदे मन्द है सबसे पहले Friends, हम जानते हैं ADCA course क्या होता है ADCA एक computer course है जो advanced diploma course की अंतरगरत आता है जिन भी student को एक computer के छेत्र में अपना career बनाना चाहते हैं उनके लिए ADCA course एक बहुत अच्छा course है अगला Friends, हम जानते हैं ADCA का full form क्या होता है Friends, ADCA का full form होता है Advanced Diploma in Computer Application जिससे आप 10th या 12th के बाद कर सकते हैं अगला Friends, हम जानते हैं ADCA computer course में क्या-क्या पढ़ाया जाता है ADCA course करने से आपको basic तोर पर computer चलाना तथा computer की सभी चीजों के बारे में समान इरुप से जानकारी प्राप्त हो जाती है इस course में आपको computer की सभी basic जानकारी के साथ-साथ आम तोर पर उप्योग में लाये जाने वाले application जैसे MS Word, Excel, PowerPoint, Tally की भी जानकारी दी जाती है course complete होने के बाद आपको एक certificate दिया जाता है जिसके माध्यम से आपको एक अच्छी जाब मिल सकता है अगला फ्रेंट सम्झ जानते हैं ADCA course करने के बाद कौन-कौन से जाब हमें मिल सकता है ADCA computer course करने के बाद आप सभी के मन में यह बात आती है यह course करने के बाद क्या हम अपना career बना सकते हैं जी हाँ हम अपना career computer के field में बना सकते हैं ADCA course करने के बाद job apply करने के लिए हमारे पास बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं जिसके माध्यम से आप government, private, self business के लिए जा सकते हैं आप data entry operator का भी कारे कर सकते हैं ADCA course में data entry operator के कारे के बारे में पढ़ाया जाता है student private government sector में data entry करके अच्छे खासे पैसे कमा सकता है data entry operator की job करने के लिए छात्र के पास अच्छे खासी typing speed होनी चाहिए साथ ही साथ आपको दो language, English, Hindi की जानकारी भी होनी चाहिए उसके बाद web development में भी आप कारे कर सकते हैं आज के समय में job के लिए web development company की demand भी रोजाना बढ़ती जा रही है ADCA course करने के बाद internet पर चलने वाली website बना सकते हैं और software पे भी कारे कर सकते हैं जिससे आप हर मैने अच्छा पैसा कमा सकते हैं अगला हम जानते हैं graphic designs के बारे में अप computer से graphic design का भी कारे कर सकते हैं इसके अंतरगर्थ आप Photoshop यूज करके album design, complete banner इत्यादी design कर सकते हैं रंगीन सादा photo भी बना सकते हैं अपना खुद का studio भी open करके पैसा आप कमा सकते हैं अगला हम जानते हैं cyber cafe के बारे में आपने cyber cafe का नाम जरूर सुना होगा यदि आप ADCA course करने के बाद अपना खुद का cafe खोल कर चलाना चाहते हैं यह भी आपके income का एक अच्छा स्रोथ बन सकता है online form भर के पैसा कमा सकते हैं एक साल में government job के ना जाने कितने form निकलते रहते हैं आप उन form को भर कर अच्छा पैसा कमा सकते हैं अगला हम जानते हैं coaching center के बारे में आप ADCA computer course करने के बाद अपना खुद का computer coaching center भी खोल सकते हैं बच्चों को computer सिखा सकते हैं और एक अच्छा पैसा income कर सकते हैं अब हम जानते हैं ADCA computer course की फिस अलग-अलग center द्वारा अलग-अलग फिस निर्दा की जाती है जो की 5000 से लेकर लगभग 10,000 तक होती है ADCA computer course का एक्जाम कैसे होता है अलग-अलग center अपने छात्रों का एक्जाम करवाते रहते हैं इसमें multiple objective based system के माध्यम से एक्जाम कराते हैं ADCA की हर subject के 160 प्रस्न पूछे जाते हैं जो छात्र-छात्रा इस एक्जाम में उत्रूण होते हैं उनको advanced diploma in computer application का certificate दे दिया जाता है अगला हम जानते हैं ADCA computer slivers के बारे में ADCA computer course में छात्रों को